जय हिंद साथियों, BIHAR PHYSICAL RUNNING ACADEMY से मैं अभय सर और नीरज सर आप तमाम साथियों का स्वागत करते हैं। जैसे बारह सौ पचहत्तर जो अभ्यर्थी हैं दरोगा के लिए, उन सब का क्या सत्रह दिसंबर को EXAM होगा, इस पे हम लोग चर्चा करेंगे। और पूरी तरह से जो मेहनत कर रहे हैं हमारे भाई, उनको बहुत बहुत धन्यवाद। और पूरी तरह से अपने आप को उस लेवल पे लाना है कि आप EXAM हॉल में बैठे तो इधर उधर देखने की कोई ज़रूरत ना पड़े। ये हमारा एक अपना सुझाव है आप सभी को बताने के लिए कि क्या आपको EXAM में कोई कठिनाइयाँ है, कठिनाइयाँ है तो उस कठिनाइयों को अभी से जो समय है आप रिकॉल करते रहिए और उसका रिवीजन करते रहिए। पूरी तरह से निष्पक्ष EXAM होने की एकदम हंड्रेड परसेंट संभावना है। पिछली बार भी निष्पक्ष था, इस बार भी निष्पक्ष होगा, आगामी भी निष्पक्ष EXAM होगा, बशर्ते हम और आप कितना तैयारी करके जा रहे हैं। पिछली बार तो चौबीस सौ छियालीस सौ बाईस सौ तेरह था और इस बार बारह सौ पचहत्तर है। तो उस सब में हम, हम में और आप में कितना कॉम्बिनेशन है और कितना इसमें फॉर्म डाला गया है, कितना भीड़ है, उस भीड़ से हम लोग कैसे बारह सौ पचहत्तर में चयनित हो, इस सब पे चर्चा करेंगे। और कैसे तैयारी चल रहा है, तैयारी में एकजुटता एकदम बनाए रखना है। सबसे पहले तो आप जितने भी अभ्यर्थी हैं, जो आप पूर्ववर्ती देख रहे हैं कि कैसे आपका रिजल्ट हो रहा है, और उस रिजल्ट में आप लोग जब फिजिकल में छंट के आते हैं तो कितना दुख और शर्म की बात है। क्योंकि आप जब समझ रहे हैं कि हमारा होगा हंड्रेड परसेंट अगर निकलेगा, हम पिछले बाईस सौ तेरह चौबीस सौ छियालीस इधर मद निषेध दरोगा का जो फिजिकल हम लोग करा रहे थे तो देख रहे थे लड़का ऐसा ऐसे आ रहे थे जिनसे दौड़ ही कभी दौड़े ही नहीं है और उनका रिजल्ट हुआ है, और उनको बीस दिन पच्चीस दिन में आप कैसे दौड़ा सकते हैं। इसलिए अभी से जो समय है उस समय के आप लोग पढ़ाई पर पूरा ध्यान दीजिए। हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप फिजिकल कीजिए, लेकिन साथ-साथ फिजिकल भी करना बहुत जरूरी है सर, क्योंकि आप जब छंट जाइएगा, आप पढ़ाई ही पूरी तरह से कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट आपका रिजल्ट हो, आप फिजिकल ही नहीं हो तो आप क्या कर सकते हैं। आपके वहाँ पश्-, पश्चात के सिवा कुछ नहीं रहेगा। आपको अंदर ये ऐसा होगा कि हम पहले से फिजिकल किए रहते तो हमारा हो जाता, चाहे जो भी है। तो आप सभी को मैं ये कह रहा हूँ कि अभी जो समय है उस समय में आपको ज़्यादा थकना नहीं है, चाहे ज़्यादा आपको मेहनत नहीं करना। आप इंडोरेंस रनिंग पर ध्यान दीजिए। आप आइए दो किलोमीटर तीन किलोमीटर एकदम हल्का हल्का नॉर्मल रनिंग कीजिए। और नॉर्मल, नॉर्मल रनिंग करने के क्रम में आपके क्या होगा कि थाई और एंकल और पीठ का जो है ये सब धीरे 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 करके क्या होगा कि मजबूत हो जाएगा। जो वेट होगा आपके पास, वेट भी थोड़ा कम हो जाएगा। और जब रही बात, जब तक थाई मजबूत नहीं होगा, एंकल मजबूत नहीं होगा, तो आप रनिंग नहीं कर सकते। बीस दिन में अभी से आप रनिंग कर रहे हैं तो बीच में एक दो दिन जब आपका पीटी होगा, मेंस होगा, तो अभी दो तीन पाँच सात दिन दस दिन छोड़ सकते हैं, कभी कभी रनिंग कर सकते हैं। और जो एट ए टाइम आएंगे जिनका रिजल्ट हो जाएगा और बीस दिन में आएंगे कि, कि हमारा कैसे भी करा दीजिए सर, इतना मेहनत करके हम पीटी और मेंस क्वालिफाई किए, हमारा बहुत बेहतर नंबर है, तो वैसे नहीं हो पाएगा। मेरे ख्याल चौबीस तेईस बाईस तेईस बाईस तेरह में जो अभ्यर्थी दो चार अभ्यर्थी ऐसे थे जिनका लमसम नब्बे नंबर सही था, नब्बे बानवे सही था। जो हम मेरे पास आए थे उनका हम बात कर रहे हैं, वो बोल रहे थे सर किसी तरह दोहरा दीजिए हमको, हमारा हो जाएगा, कितना भी कटअप जाएगा हमारा मेरिट बन जाएगा। लेकिन जब वो शरीर भी फिट था और वो मान लीजिए बहुत मेहनत किए, और ये नहीं कर रहे हम लोग भी बहुत मेहनत किए, तब भी उनका समय छत्तीस लग गया। तो इसलिए आप सभी से पहले सचेत रहिए, और उस सचेत के कारण यह है कि आप अगर अभी से जागे हुए हैं तो आगे भी आपका ये दिक्कत नहीं आएगा कि आप दो नंबर गेट से निकलिए या डिस्क्वालीफाई होकर निकलिए। हम तो यही कहेंगे कि जितने भी अभ्यर्थी हैं जो दरोगा के लिए लगे हैं, अगर जिनको दौड़ में थोड़ा बहुत भी दिक्कत है तो वो अपना रनिंग करते रहें। BIHAR PHYSICAL RUNNING ACADEMY YouTube पर भी है, फेसबुक पर भी है, इससे लाइक सब्सक्राइब दोनों करें कि आगामी जो गांव देहात में जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, आने वाले हैं, उन सबके लिए ये अवसर रहे कि हाँ पहले से हम अपना मेहनत करते रहें कि फिजिकल में हम ना छाटे। और अच्छे से मेहनत करने करना है तो जो हम लोग तरीका बताते हैं इंडोरेंस रनिंग कीजिए। अभी ना आपके पास बहुत सारे समय है, उस समय का उपयोग करना है, ना कि आप इधर उधर भाग दौड़। आपको पढ़ाई भी करना है, आपको रनिंग भी करना है, क्योंकि समय बहुत कम है। और जब आपका मेंस हो जाता है तो मेंस के तुरंत तुरंत त्वरित आपका फिजिकल का डेट आ जाता है, तो उस समय क्या माइंड डाइवर्ट हो जाता है, इधर उधर सोचने लगते हैं कि उसको क्या करें, हम कैसे उसको गेन कर लें, इतना समय कैसे हम घटा लें। इस सब पे आपको चर्चा बेहतरीन तरीका से सोचना पड़ेगा। आपको हम बताने के लिए तैयार हैं, आप करने के लिए तैयार रहिए, बशर्ते आपका रिजल्ट दोनों जब मिक्स होगा तो आपका रिजल्ट बेहतर होगा। बहुत सारे ऐसे लड़के हैं जो पीटी मेंस सब क्वालिफाई कर जाते हैं और रनिंग में छंट जाते हैं, तो ऐसा नहीं होना है। आप सभी से यही मेरा विनती रहेगा कि आप सुझाव लीजिए, हमारा मानिए और पूरी तरह से आप पढ़ाई पे पूरी एकदम फोकस कीजिए। उसके 20% अभी दौड़ पे फोकस कीजिए, हम तो यही कहेंगे 20% दौड़ पर फोकस कीजिए। बाकी हमारे संस्थान द्वारा जो भी प्रशिक्षक आपको सिखाएंगे वैसे आप कीजिए। आपके देखिए रनिंग के समय आते आते आपकी का कोई भी कहीं दौड़ा ले कितना भी समय, वो जब आएगा तो आप एकदम हंड्रेड परसेंट फिजिकल क्वालिफाई हो जाइएगा। और रही बात सत्रह दिसंबर को EXAM होने की हंड्रेड परसेंट संभावना है, क्योंकि सोलह को बिहार पुलिस का है और सत्रह को आप दरोगा का है, तो इसलिए आप अपने तैयारी में कोई कसर मत छोड़िए। एकदम जो कसर आप अभी तक लगाए हुए हैं पूरी तरह से आपके मन से एकदम लग जाए कि हमको इस बार डबल स्टार लगाना है, तो उस मेहनत में एकदम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ अपना तैयारी ये एकदम स्मूथ मोड में करते रहिए, जिससे आपका रिजल्ट एकदम बेहतर होगा। और फिजिकल की जिम्मेदारी BIHAR PHYSICAL LEARNING ACADEMY YouTube YouTube के माध्यम से आप हमको देख रहे हैं, और जब जैसे भी आपको लगे कि नहीं हमको ज्वाइन करना है तो आप आके ज्वाइन कर सकते हैं। और संस्था में एक ये गरिमा है कि आपके साथ बच्चा के साथ चाहे जो भी हो, लड़का हो लड़की हो, उसके साथ हमारे प्रशिक्षक रनिंग करते हैं। हाई जंप हो, गोला हो, लॉन्ग जंप हो, ये सब बेहतरीन तरीका से बताया जाता है। और रही बात कि बहुत लोग ऐसे वैसे करके आप गुमराह भीड़ के झुंड में चल जाते हैं तो उस झुंड में आपको कोई देखने वाला नहीं रहता। आप अपने आप को परख के जाइए और बेहतर रिजल्ट लीजिए। BIHAR PHYSICAL RUNNING ACADEMY like कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद। आगामी जो भी वैकेंसी आएगा उस पर तुरंत कार्रवाई करूँ, तुरंत मैं बताऊंगा, तुरंत आप सभी को जानकारी दूंगा कि कौन सी वैकेंसी आ रही है, क्या आ रही है, और जो भी अपडेट आएगा मैं तुरंत आप सभी को साझा करूंगा। जय हिंद।